आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही चटपटी सी नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे आप मॉर्निंग breakfast में, इवनिंग breakfast में या बच्चों के लंच बॉक्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। और ये बनने के बहुत देर बाद भी एकदम से सॉफ्ट बनी रहती है, तो लंच बॉक्स के लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट होती है नाश्ता। और ये बहुत ही जल्दी मात्र 10 मिनट में ही बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए झट से मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप कच्चे पोहे लिए हैं। तो यहाँ पे पोहे आप देख लीजिए, बिल्कुल ही पतली परत वाली हमें यहाँ पे पोहे का यूज़ करना है ताकि बनाने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे मैंने एक कप poha लिया है और इसमें हम डालेंगे पानी, क्योंकि पोहे को हमें यहाँ पे एकदम से साफ़ से धो लेना है। पोहे में बहुत सारी डस्ट वगैरह होती है, तो इसे हमें चार से पाँच बार एकदम साफ़ पानी से धो लेना है और पोहे में जो भी एक्स्ट्रा पानी है हमें अच्छे से निचोड़ करके निकाल लेना है, तभी ये जो नाश्ता है ना एकदम से परफेक्ट बनेंगे। साथ ही यहाँ पे कुछ खास टिप्स और ट्रिक भी बताऊंगी जिससे एकदम से परफेक्ट आपका नाश्ता एक ही बार में बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है ग्राइंडिंग जार और इसमें हम अपने पोहे को ट्रांसफ़र कर लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आज की ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आए, हमारे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यदि आप हमारे वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे पेज Rekha ki rasoi को फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया आधा कप सूजी। तो सूजी आपके पास मोटी बारीक जो भी आप ले सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ली है। यदि आपके पास मोटी भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब सेम कप से मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप दही। तो मैंने यहाँ पे दही को कोई भी मेज़र वगैरह नहीं किया, बस अंदाजे से ही ले लिया है। और यहाँ पे ना सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत ही फाइन सा पेस्ट हमें नहीं तैयार करना है, बस नॉर्मल सा ही मैं यहाँ पे इसे पीस रही हूँ। हल्की सी दरदरी ही रहेगी तो ये जो नाश्ता है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे देखिए पोहे, सूजी और दही को मैंने पीस लिया है। तो बस दो से तीन बार ही मैंने मिक्सर को चलाया है। और अब इस मिश्रण को हम एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यदि आप सही मेज़रमेंट के हिसाब से बनाएंगे ना तो आपका ये जो डो है एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार होगा। और पोहे में पानी बिल्कुल भी ना रहने के कारण यहाँ पे हमारा ये जो डो है ना एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है। तो यदि यहाँ पे आपका ये जो मिश्रण है थोड़ा बहुत गीला भी हो जाए ना तो आप यहाँ पे दो चम्मच सूजी और ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चाट मसाला। साथ ही में मैंने यहाँ पे 10 से 12 कढ़ी पत्ते बारीक से कट करके लिए हैं और दो हरे मिर्च मैं बारीक से कट करके ले रही हूँ। यदि आपके पास धनिया की पत्ती है तो, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, बट अभी हमारे पास नहीं थी तो मैंने नहीं ऐड करी है। और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं डलते हैं। तो अब इसे क्या करेंगे ना कि हाथों से अच्छे से मसल मसल करके मिक्स कर लेंगे ताकि जो नमक वगैरह है वो पूरे डो में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो इसे मैं इस तरीके से मसल करके एक बार मिक्स कर ले रही हूँ। और ये देखिए हमारा ये जो डो है ना एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। तो बस यहाँ पे सही मेज़रमेंट से आपको सारी चीज़ें यूज़ करनी है तो एक ही बार में आपका ये नाश्ता एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार होगा। तो अब हम यहाँ पे अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और ऑयल लगाने के बाद इस डो को हम एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे ताकि ये बर्तन पे और हाथों पे बिल्कुल भी ना चिपके। तो इसे थोड़ा सा मैं इस तरीके से चिकना कर ले रही हूँ। तो हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा करके इसे मैंने मिक्स कर लिया है और ये देखिए हमारा डो तैयार हो चुका है। अब इस नाश्ते को मैं पहले स्टीम करूँगी। तो यदि आपके पास स्टीमर है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, बट हमारे पास ये स्टील वाली छन्नी है तो मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देती हूँ ताकि स्टीम करते समय हमारा जो नाश्ता है ना इस छन्नी में चिपके ना और बहुत ही ईजिली हमारा ये नाश्ता निकल भी जाएगा। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसमें ऑयल ग्रीस कर दिया है और इसे अभी मैं रखती हूँ साइड पे। तो ये देखिए हमारी ये छलनी तैयार हो चुकी है। तो अभी मैं इसे साइड पे रखती हूँ और ये जो हमारा डो है ना, अब हम हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और यहाँ पे इसकी छोटी छोटी हम बॉल्स अपने हथेलियों पे रख करके इस तरीके से गोल करेंगे और जैसे ये गोल हो जाए ना तो हल्का से इसे हथेलियों से ही दबा देंगे। उसके बाद अपनी उंगलियों से इसमें बीच में एक छोटा सा हॉल बना देंगे ताकि नाश्ते में एक अच्छा सा लुक आ जाए और ये नाश्ता देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगती है। तो अभी मैं इस नाश्ते को ग्रीस किए हुए बाउल में रख रही हूँ और यहाँ पे मैं आपको एक नाश्ता और बना करके दिखा देती हूँ। तो मीडियम साइज़ की यहाँ पे बॉल लेकर हाथों पे इस तरीके से घुमाते हुए ना हल्का सा हथेलियों के बीच में इसे प्रेस कर देंगे, साथ ही अपनी उंगलियों से बीच में इसमें एक हॉल बना देंगे। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली बन जाती है। बस एक नाश्ता यहाँ पे बनने में ना दो से तीन सेकेंड का ही टाइम लगता है और कोई भी दिक्कत नहीं आता है। बहुत ही ईजिली ये बन करके तैयार हो जाता है और ये देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसे स्टीम करूँगी। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे सारा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। देखने में लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा। तो अब चलिए मैं इसे स्टीम करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक पतीले में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो बस एक ग्लास के जितना मैंने पानी रखा है और इसे हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक ढक करके उबलने देंगे। तो पाँच मिनट में ये जो नाश्ता है ना बहुत ही जल्दी से स्टीम हो जाता है। तो घड़ी देखकर मैंने इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए स्टीम किया। अब इसे मैं निकाल करके साइड पे रखती हूँ। अब हमारे नाश्ते को एकदम सी चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें एक तड़का लगाऊंगी। तो ये तड़का ही इस नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना करके तैयार करता है। तो यहाँ पे एक पैन मैंने रखा है, उसमें मैंने एक चम्मच कुकिंग ऑयल डाला है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून राई, वन टेबल स्पून साबुत जीरा और दो हरी मिर्च को मैंने लंबा चीरा कट करके डाला है। और साथ ही में डालेंगे 10 से 12 कढ़ी के पत्ते, जिससे इस नाश्ते में बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। यहाँ पे फ्लेम को मैंने बिल्कुल ही लो रखा है और दो टेबल स्पून मैं यहाँ पे भर कर डाल रही हूँ सफ़ेद वाली तिल। यदि आपके पास हो तो ऐड कीजिएगा और यदि ना हो तो यहाँ पे आप दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं, उससे भी इस नाश्ते में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। अब इस नाश्ते में जान डालने के लिए मेरा इस नाश्ते को और भी ज़्यादा टेस्टी और फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक पैकेट पास्ता मसाला, जो कि ईज़िली सभी दुकानों पे मिल जाती है, पाँच रुपये की आती है। तो मैंने यहाँ पे आधी पैकेट मसाले का यूज़ किया है। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच पानी, ताकि हमारा ये जो मसाला है ना, सारी चीज़ों के साथ एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और जब मैं इसमें अपना स्टीम किया हुआ नाश्ता ऐड करूँ ना तो ये जो सारे मसाले, तिल वगैरह है, वो हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छे से कोट हो जाए। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच पानी ऐड किया, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। और इसमें पहले एक अच्छा सा उबाल आने देंगे, ताकि सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे अच्छे से कुक हो जाए और हमारे जो मसाले हैं एकदम से जले ना और बहुत ही बढ़िया सा इसमें टेस्ट भी आ जाए। तो यहाँ पे देखिए हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से यहाँ पे उबल चुके हैं। तो यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखना है और लो फ्लेम पर ही मैं इसे दो मिनट के लिए कुक कर रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे ना कि हमारा ये जो नाश्ता मैंने स्टीम करके रखा था, अब इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो ना तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो अब हम इस तड़के में अपने तैयार नाश्ते को ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे धीरे धीरे ही मिक्स कर रही हूँ ताकि हमारा ये जो नाश्ता है ना एकदम से टूट ना जाए। और इसे हमें तब तक अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि यहाँ पे सारे मसाले जो है ना हमारे नाश्ते के ऊपर अच्छे से कोट ना हो जाए। तिल वगैरह इसमें अच्छे से कोट हो जानी चाहिए, तब तक हमें इसे कुक कर लेना है। ऊपर से मैंने दो पिंच नमक और ऐड किया है ताकि यहाँ पे जो हमारा ये जो तड़का है उसमें भी नमक अच्छे से आ जाए। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी सा चटपटा सा हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। इसमें थोड़ा सा मैं कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके ऐड कर रही हूँ ताकि इस नाश्ते का फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। यदि आपके पास धनिया की पत्ती हो तो आप वो भी ऐड ज़रूर से कीजिएगा। तो अभी तो मैं इस नाश्ते को अपने बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बना रही हूँ। तो हमारा ये नाश्ता बहुत ही झटपट से बन चुका है। तो चलिए अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी सा हमारा ये इंस्टेंट वाला पोहे का नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। आप इसे मॉर्निंग breakfast में, इवनिंग breakfast में, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बना सकते हैं। अभी मैं इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बट मैं आपको यहाँ पे पर्सनली बता रही हूँ कि ये नाश्ता मुझे ना इमली की चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इसे कौन सी चटनी के साथ खाना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और यदि आज की ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.